Hi friends, we are going to solving this question. Question देखते हैं। Pankaj sells two cycle for two thousand three hundred seventy six rupees each. ठीक है, Pankaj जो है दो साइकिल बेचता है। ठीक है, Pankaj जो है वह दो साइकिल बेचता है और दोनों साइकिल को सेम रेट में बेचता है, दो हज़ार तीन सौ छिहत्तर रुपये में बेचता है। ठीक है, on one on one he gains ten percent. जब एक साइकिल बेचता है तो उसे दस परसेंट की प्रॉफिट होता है। इतने में उतने दोनों साइकिल को सेम रेट में सेम रुपये में बेचता है। And on the other he loss ten percent, और दूसरा साइकिल बेचता है तो उसे टेन परसेंट का लॉस हो जाता है। तो फाइंड his gain और लॉस परसेंट। ठीक है, तो आपको बताना है ओवरऑल Pankaj को फायदा होता है या घाटा लगता है। देखो Pankaj के पास दो साइकिल होती है, ठीक है, और दो साइकिल जो होती है उसने दोनों साइकिल को सेम रेट में, सेम जितना सेम रुपीज में दोनों को तेईस सौ छिहत्तर रुपये में बेचता है। लेकिन जब उसने एक साइकिल को बेचता है तो उसे दस परसेंट के फायदा होता है। वहीं दूसरे साइकिल को उसने रुपये में बेचता है लेकिन उस पर उसे दस परसेंट की घाटा होती है, दस परसेंट की लॉस होती है। तो ओवरऑल जो होता है Pankaj जो दोनों साइकिल बेचा तो उसे घा प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ। अगर प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ तो कितना परसेंट का हुआ, तो आपको फाइंड आउट करने है। ठीक है, सबसे पहले देखो क्या फर्स्ट साइकिल के लिए देखो, फॉर फर्स्ट साइकिल, ठीक है, for first cycle, for first cycle के लिए देखो तो Pankaj जो है तो उसने दो साइकिल बेचा, तो एसपी है साइकिल के दिया एसपी ऑफ द, बेचने का मतलब SP selling price, SP of the cycle जो है कितना है two three seven six. Okay, first cycle को उसने इतना बेचा, कितना प्रॉफिट हुआ इस पे, जब बेचा तो उसे प्रॉफिट हुआ टेन परसेंट का। ठीक है, ठीक है, टेन परसेंट का प्रॉफिट हुआ था, हुआ था। तो वाकई में जो होता है Pankaj जो है इस साइकिल को कितना में खरीदा था, उसके अब खरीदने का अब सीपी निकाल रहे हैं। ठीक है, तो सीपी ऑफ द साइकिल, ठीक है, सीपी ऑफ द साइकिल, तो सीपी का फॉर्मूला क्या होता है आपका SP into hundred by hundred plus, क्योंकि गेन हुआ है तो प्लस गेन परसेंट। ठीक है, देन एसपी कितना है two three seven six into hundred by hundred plus gain कितना का हुआ है टेन परसेंट का। ठीक है, समझ रहे हो ना। तो देखो two three seven six into hundred by one hundred plus ten means one ten. ठीक है, वन हंड्रेड टेन। तो देखो आपका क्या हुआ, ये जीरो से कैंसिल हो गया, इलेवन से देखो, इलेवन से इसे कैंसिल करोगे तो इलेवन टू ज़ार ट्वेंटी टू, मतलब ग्यारह दूना बाईस हुआ, बाईस एक तेईस बार एक बचा एक और सात सत्रह हुआ, लेकिन सत्रह कितना बार में एक बार में कटेगा, ग्यारह से होगा, फिर ग्यारह छः कितना होता है, सत्रह होता है, मतलब सिक्स फिर सिक्स सिक्सटी सिक्स हुआ, तो फिर ग्यारह से छः बार में ये सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सिक्स जो होता है कैंसिल हो जाए, ठीक है। आपका टू तो कितना हुआ आपका, देखो टू वन सिक्स एक जीरो यहाँ पे है, मतलब इक्कीस सौ साठ, मतलब जो Pankaj जो है, Pankaj जो फर्स्ट साइकिल को इक्कीस सौ साठ रुपये में खरीद के उसने तेईस सौ छिहत्तर रुपये में बेचा, तब जाके उसे दस परसेंट का गेन हुआ था, ठीक है। और फॉर अब देखते हैं सेकंड साइकिल को, फॉर सेकंड साइकिल देखो फॉर सेकंड साइकिल, अब सेकंड साइकिल को भी उसने Pankaj जो है क्या किया था, उसको भी तेईस सौ छिहत्तर रुपये में ही बेचा था, ठीक है। तो SP of the cycle, SP of the cycle कितना हुआ, टू थ्री सेवन सिक्स, ठीक है। इसको भी उसने इतना बेचा था, लेकिन जो है इस सेकेंड साइकिल पे उसे लॉस होता है कितना का, टेन परसेंट का लॉस होता है, ठीक है। तो वाकई में जो है संदीप, जो संदीप नहीं Pankaj जो है इस साइकिल को कितना में खरीदा था, तो मीन्स उसके सीपी निकाल रहा है, तो सीपी ऑफ द साइकिल, तो सीपी निकालने क्या होता है, एसपी होता है into hundred by hundred plus gain percent, ठीक है। तो देखो तो आपका क्या हो गया, तो एसपी कितना है two three seven six into hundred by hundred plus, sorry आपका यहाँ पर लॉस नहीं हुआ है तो यहाँ पर माइनस हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि लॉस हुआ है तो लॉस परसेंट लिख दो, तो यहाँ भी आपका माइनस होगा, ठीक है। तो माइनस लॉस कितना परसेंट होगा, टेन परसेंट का टेन परसेंट, ठीक है। तो देखो two three seven six into hundred by hundred में से टेन गया, कितना हुआ नाइन्टी हुआ, ठीक है। देन आपका क्या हुआ, जीरो से ये जीरो कैंसिल हो गया, और फिर देखो इसको ऐड करो, देखो कितना आ रहा है पहले टू प्लस थ्री कितना हुआ फाइव, फाइव प्लस सेवन कितना हुआ ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस सिक्स कितना हुआ एटीन हुआ। तो एटीन जो है, एटीन जो है वह थ्री के टेबल में है कि नहीं, तो मीन्स कहने का मतलब जो होता है नाइन और थ्री, नाइन और एटीन बोथ आर, दोनों के दोनों क्या चीज में है, थ्री के टेबल में है, तो दोनों थ्री से कैंसिल हो जाएंगे, तो इसे थ्री से थ्री बार में कैंसिल करोगे और इसे जो होता है तीन से थ्री से कैंसिल करो तो आपका कितना सात तरीका इक्कीस होगा, इक्कीस दो हुआ तो दो और सात सत्ताईस, मतलब नौ तरीका सत्ताईस हुआ। एंड देन जो होता है अब छः बचा, छः कितना, तीन दूनी छः, फिर देखो नौ सात सोलह दो अठारह, फिर आपका थ्री से कैंसिल हो जाएगा, तो थ्री से कैंसिल कर रहे हो तो तीन दूना छः और बचा कितना एक, एक नौ उन्नीस हुआ, उन्नीस छः त्रिका अट्ठारह हुआ, फिर एक बचा एक दो बारह, मतलब छः, तीन चौका बारह, मतलब आप कितना बचा देखो तो वह टू सिक्स फोर जीरो, ठीक है। उसका सीपी जो है आप देखो कि उसने छब्बीस सौ चालीस रुपये में खरीद के उसने तेईस सौ छिहत्तर में बेचा, मतलब उसने उसको क्या हुआ, इस पर लॉस हुआ, ठीक है, ठीक है। तो देखो अब मुझे चेक करना है कि टोटल जो है सीपी कितना है, मतलब टोटल सीपी मतलब टोटल एसपी निकालना, मतलब इसका मतलब है जो Pankaj जो था वो दोनों साइकिल को कितना में खरीदा था और दोनों साइकिल को मिला के कितना में बेचा था, ठीक है। तो देखो टोटल सीपी निकाल रहे हैं पहले, टोटल सीपी निकाल, टोटल सीपी फर्स्ट साइकिल उसने कितना में खरीदा था, फर्स्ट साइकिल जो उसने खरीदा था इक्कीस सौ साठ रुपया। देखो फर्स्ट साइकिल उसने खरीदा था इक्कीस सौ साठ रुपये में, देन इक्कीस सौ साठ रुपये। सेकेंड साइकिल उसने खरीदा था छब्बीस सौ चालीस रुपया, ठीक है। तो जीरो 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 छः चार दस और एक और छः सात और एक छः चार दस, तो छः एक सात एक आठ और दो दो चार, मतलब जो होता है Pankaj जो है दोनों साइकिल को खरीदने के लिए उसने अड़तालीस रुपया खर्च किया था। अब देखते हैं उसने दोनों साइकिल को बेचा तो कितना रुपया उसे मिल रहा है, ठीक है। तो टोटल एसपी, ठीक है, टोटल एसपी मीन्स तेईस सौ छिहत्तर रुपया, ठीक है, तेईस सौ छिहत्तर रुपया एक साइकिल को तेईस सौ छिहत्तर रुपया, और दोनों साइकिल को जो होता है उसने तेईस सौ छिहत्तर रुपये में बेचा, मतलब दो से मल्टीप्लाई कर दो या एक और तेईस सौ छिहत्तर इसमें ऐड कर दो तो आपका सेम ही होगा, देन टू से मल्टीप्लाई कर दे, ठीक है। छः दूनी बारह और सात दूनी चौदह एक पंद्रह और तीन दूनी छः एक सात और दो दूनी चार, मतलब सैंतालीस सौ बावन रुपया रुपया सैंतालीस सौ जो है सैंतालीस सौ बावन रुपया उसने क्या किया, उसने बेच दिया, ठीक है। देखो उसने जो होता है दोनों साइकिल को अड़तालीस रुपये में खरीद के और उसे सैंतालीस सौ बावन रुपया में ही बेच दिया, तो उसे क्या हुआ, लॉस हुआ। देखो लॉस कैसे मालूम चल रहा है, तो आप यहाँ पे एसपी लिख दो, यहाँ सीपी लिख दो। एसपी कितना है फोर सेवन फाइव टू है, सीपी कितना है four eight five four eight four eight double zero है। मीन्स देखो अड़तालीस सौ ज़्यादा है कि सैंतालीस सौ बावन ज़्यादा है, मीन्स आप कहोगे कि यह ज़्यादा है, मीन्स आपका फोर्टी एट, मतलब CP is greater than SP है, ठीक है। तो जब सीपी ज़्यादा हो, मतलब खरीदने से ज़्यादा, मतलब बेचने ज़्यादा खरीदना ही ज़्यादा है, मतलब आपको क्या हुआ, ज़्यादा में खरीद के कम में बेच दिए, इसका मतलब क्या आपको लॉस हुआ। जब लॉस हुआ तो आप लॉस कितने कैसे निकालोगे, तो आप ज़्यादा में से कम घटाओ, मतलब सीपी में से एसपी को सब्ट्रैक्ट करो। सीपी कितना है four eight double zero and SP कितना है फोर सेवन फाइव टू हो गया, ओके। देन देखो दस में से ये जीरो में से दो नहीं जाएगा, एक दाई लेगा दस, दस में से दो गया आठ हुआ, ये नौ, नौ में से पाँच गया, देखो ये एक दाई लेगा। अब उतना आप तो जानते हो सब्ट्रैक्ट करना, इसलिए मैं थोड़ा फास्ट कर रहा हूँ, ठीक है। ये नौ में से पाँच गया चार हुआ, एंड देन ये सात बच गया, सात में सात गया जीरो हो गया, और चार में से चार गया जीरो। मतलब उसे जो होता है साइकिल को बेचने पर Pankaj को अड़तालीस रुपया का घाटा हुआ। तो मतलब अब निकालना है आपको लॉस परसेंट, मतलब अब उसे जो होता है साइकिल को बेचने पर कितना परसेंट की जो होता है घाटा हुआ है, आपको परसेंट निकालना है। तो लॉस परसेंट निकालने का फॉर्मूला होता है लॉस बाई सीपी इंटू हंड्रेड। तो लॉस कितना है फोर्टी एट बाई सीपी कितना है, सीपी जो अभी देखें आपने वेयर, हाँ अड़तालीस सौ का सीपी है, अड़तालीस रुपया में उसने दोनों साइकिल खरीदा था इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो देखो ये जीरो से जीरो कैंसिल, ये जीरो से जीरो कैंसिल, और फोर्टी एट से फोर्टी एट कैंसिल हो जाएगा ना, मीन्स उसे जो होता है लॉस कितना का हुआ है, एक परसेंट का लॉस हुआ है उस साइकिल को खरीद के, दोनों साइकिल को खरीद के बेचने पर, दोनों साइकिल को जब बेचा तो उसे एक परसेंट की लॉस हुआ है। ओके, तो प्लीज दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज जरूर करें, क्योंकि आपके लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट कर दोस्तों। Okay, thank you friends.